आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कृषि फसल बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीईएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल में कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ रही है और जानकारों की क्या राय है, कौन सा जानकार किस कृषि फसल में कितनी मंदी बता रहा है, कितनी तेजी बता रहा है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम कृषि फसलों में कैसा सीड से। तो देख रहे हैं कि कैसा सीड का फरवरी वायदा इस वक्त पैंसठ सौ नब्बे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और छियासठ सौ अट्ठाईस का हाई लगा चुका है। पौने एक फीसदी की बढ़त कैसा सीड के फरवरी वायदे में बनती नजर आ रही है। हम देख रहे हैं कि सुबह के मुकाबले कैसा सीड का वायदा बाजार आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन पैंसठ सौ के ऊपर निकल चुका है और छियासठ सौ का हाई भी लगा चुका है। अब छियासठ सौ दस पर ट्रेड करता नजर आ चु-, आ रहा है और छियासठ सौ अट्ठाईस का ही हाई लगा चुका है। जो जानकार Market Times TV के माध्यम से आप सभी को कैसा सीड में पैंसठ सौ से छियासठ सौ का लेवल बता रहे थे, आज, आज उन सभी जानकारों का जो टारगेट है कैसा सीड का, वो आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सोमवार के दिन अचीव होता नजर आ चुका है। कैसा सीड छियासठ सौ के पार जा चुका है। आपको बता दें कि जो फंडामेंटल्स हैं कैसा सीड के ओवरऑल मजबूत ही हैं। हालांकि जो प्रोडक्ट, जो अब नया माल आ जाएगा मंडियों के अंदर, अराइवल्स आएंगी, उसकी वजह से जो मार्केट है थोड़ा डाउन साइड भी जरूर जाएगी, निचले स्तर भी देखने को मिल सकते हैं एक बार फिर से, लेकिन निचले स्तर से खरीदारी भी जरूर लौटेगी। आपको बता दें कि कैसा सीड का जो उत्पादन है पिछले तीन सालों में सबसे कम बताया जा रहा है, क्योंकि जो किसान हैं उन्होंने ज़्यादा मुनाफा देने वाली फसलों की ओर रुख किया है। दूसरा, जो चाइना है, जो मुख्य आयातक देश है भारतीय कैसर का, अगर वहां से डिमांड आ जाती है चाइनीज़ न्यू ईयर के बाद, ल्यूनेटिक ईयर के बाद, तो जो कैसर की जो कीमतें हैं उनमें और बढ़त देखने को मिल सकती है, उनमें और उछाल बनता नजर आ सकता है। जो घरेलू डिमांड है वो भी धीरे-धीरे स्लो एंड स्टीडी बढ़ रही है धीरे-धीरे, लेकिन अचानक से उछाल नहीं देखने को मिला। आज काफ़ी दिनों के बाद देख रहे हैं कि कैसे सीड की कीमतों में तेजी बनती नजर आई है। अभी ज़्यादातर जानकारों का यही कहना है कि अगर कैसे सीड की कीमतें पैंसठ सौ छियासठ सौ के ऊपर यहाँ पे सस्टेन हो जाती हैं, कैसे की कीमतें यहाँ पे स्थिर हो जाती हैं, टिक जाती हैं, तो कैसे सीड में आगे छह हज़ार आठ सौ, छह हज़ार नौ सौ तक के भी जो लेवल्स हैं वो देखने को मिल सकते हैं। तो कैसे सीड में ओवरऑल रुझान तेजी का ही रहने वाला है।
ये सब बात करें कैसे सीड के बाद अगर आप बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वायदा देख रहे हैं तीन हज़ार सत्तर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। डेढ़ फीसदी की गिरावट आज बिनौला खल में बनती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि बिनौला खल की जो कीमतें हैं उनमें आज हफ्ते के पहले कारोबार दिन गिरावट देखने को मिली है। बिनौला खल की जो कीमतें हैं उनमें एक करेक्शन बनती नजर आई है। बत्तीस सौ के बाद इकतीस सौ, इकतीस सौ के बाद अभी तीन हज़ार के जो लेवल्स हैं वो देखने को मिल रहे हैं। आपको बता दें कि बिनौला खल के जो फंडामेंटल्स हैं, एक्सपर्ट्स जितने भी हैं मार्केट के, वो सारे के सारे मजबूत ही बता रहे हैं कि बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो मजबूती की ही ओर है। दूसरा, कुछ जानकारों को ये भी कहना है कि जब तक बिनौला खल नीचे में उनतीस सौ से तीन हज़ार का लेवल जब तक होल्ड कर पा रहा है तब तक बिनौला खल में बाई ऑन डिप यानी कि निचले स्तरों पर खरीदारी में रहा जा सकता है। जब तक बिनौला खल उनतीस सौ से तीन हज़ार का लेवल होल्ड कर पा रहा है तब तक के लिए राय है ये। और जानकारों के अनुसार बिनौला खल में अभी भी चौंतीस सौ, पैंतीस सौ तक के जो लक्ष्य हैं वो देखने को मिल सकते हैं। पोजिशनल बेसिस पे बिनौला खल में अभी भी तेजी देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में भी तेजी वाला ही रहने वाला है। अभी हाल फिलहाल में मार्केट थोड़ी डाउन देखने को जरूर मिल रही है, लेकिन आगे जाके मार्च अप्रैल तक बिनौला खल जो है वो चार हज़ार का भी लेवल तोड़ता नजर आ सकता है। तो बिनौला खल में निचले स्तर पर खरीदारी की सलाह रहेगी। ये सब बात करें अगर मसालों की, तो मसालों में देख रहे हैं कि धनिए का अप्रैल वायदा दस हज़ार पाँच सौ नब्बे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। दस हज़ार नौ सौ चालीस का ही लगा चुका है। सवा एक फीसदी की तेजी आज धनिए में बनती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि धनिए का जो अप्रैल वायदा है उसमें अभी तेजी बनती नजर आ रही है। आपको बता दें कि धनिए की जो पाइपलाइन है खाली है, कैरी फॉरवर्ड स्टॉक भी कुछ खास नहीं है, बुआई भी कम ही देखने को मिल रही है। और अब तक जो माल चल रहा था वो बल्गेरिया और रोमानिया का चल रहा था, जो कि अब धीरे-धीरे ख़त्म होने की कगार पर है। दूसरा, वो इतना वहाँ का जो धनिया का जो माल है वो इतना नहीं है कि पूरे वैश्विक आपूर्ति कर पाए, जिसकी वजह से हम देखेंगे कि जो धनिया की जो कीमतें हैं उनमें आगे तेज़ी देखने को मिल सकती है। भारत से एक्सपोर्ट डिमांड उठती नज़र आ सकती है। दरअसल अभी मसालों की जो एक्सपोर्ट डिमांड है पूरी तरह से इसलिए भी नहीं उठ पा रही है क्योंकि जो शिपमेंट कॉस्ट है वो पहले के मुकाबले लगभग तीन से चार गुना ज़्यादा बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से ऊंची कीमतों पर जो शिपमेंट है वो भारी पड़ जाती है और कमोडिटी की भी जब कीमतें बढ़ जाती हैं तो वो डबल कॉस्ट में बैठता है। तो इसलिए एक्सपोर्ट तो हो रहा है मसालों का, लेकिन वो एक लिमिट में हो रहा है, जितनी ज़रूरत है उतना ही माल मंगवाया जा रहा है। इतनी कोई ज़्यादा खास एक्सपोर्ट डिमांड एक्सपोर्ट डिमांड है, लेकिन ऊंची कीमतों, ज़्यादा ऊंची कीमतों के चलते जो आ, जैसे धनिया है उसकी ज़्यादा कीमत है अभी, और जो शिपमेंट कॉस्ट है, शिपमेंट कॉस्ट ज़्यादा इफेक्ट कर रही है, जिसकी ज़्यादा शिपमेंट कॉस्ट होने की वजह से, ज़्यादा शिप कार्गो लागत की वजह से जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो थोड़ी कम देखने को मिल रही है। मांग भरपूर है लेकिन ज़्यादा कीमतें रहने की वजह से वो जो डिमांड है वो कहीं ना कहीं रुक जाती है, इम्पैक्ट हो जाती है। और अभी धनिया के जो है मार्च तक हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक धनिया मार्च के अंत तक साढ़े बारह हज़ार तक का लेवल दिखा सकता है। वहीं बात करेंगे जून जुलाई की, तो जून जुलाई में भी धनिए में काफ़ी अच्छी कीमतें देखने को मिल सकती हैं। जून जुलाई अगस्त इन महीनों में जो धनिया है वो वायदा बाज़ार में अट्ठारह हज़ार से लेकर साढ़े अट्ठारह हज़ार के भी लेवल दिखा सकता है। तो ओवरऑल रुझान धनिए में भी तेज़ी वाला रहने वाला है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब जीरे की, तो जीरे में देख रहे हैं कि इस वक्त जो ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है, जीरे का देख रहे हैं मार्च वायदा है ये, जीरे का मार्च वायदा बीस हज़ार तीन सौ पैंसठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बीस हज़ार सात सौ का हाई लगा चुका है, एक फीसदी की तेजी है। जीरे में हमने उन्नीस हज़ार के लेवल पर काफ़ी दिनों तक कारोबार होते हुए देखा था। उसके बाद से देखा कि जैसे जैसे चाइना की तरफ से जो डिमांड बढ़ी, एक्सपोर्ट चाइना की तरफ से जो भारतीय जीरे की जो डिमांड आई, उसने जीरे की कीमतों को उछाल दिया, जिसकी वजह से हमने देखा कि मार्केट में सेंटिमेंट्स पॉजिटिव बने, चर्चाएँ भी हुई निर्यात को लेकर, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को सपोर्ट मिलता नजर आया और उसी दिन जीरे का वायदा बाजार बीस हज़ार के पार चला गया था। अब देख रहे हैं कि यहाँ से जो वायदा बाजार है जीरे का बीस हज़ार सात सौ का भी हाई लगा चुका है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सरेजा, उनके मुताबिक अगर जीरा वायदा बाजार में 20,200 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी के साथ ट्रेड कर लेता है, वहां पर कीमतें सस्टेन हो जाती हैं 20,200 के ऊपर, तो 20,800 के भी जो लेवल्स हैं वो देखने को मिल सकते हैं। और हमारे जो दूसरे जानकार हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक जीरा आने वाले दिनों में मार्च के, अगर मार्च तक की बात की जाए तो मार्च तक जीरा ठीक ठाक लेवल दिखा देगा। इक्कीस हज़ार से साढ़े इक्कीस हज़ार तक का टारगेट है अजय केडिया का मार्च जीरे का। और फरवरी, उन्होंने ये भी बताया कि जो फरवरी महीना रहेगा और जो मार्च महीना रहेगा वो मसालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अहम रोल प्ले करेगा। और बात करें अगर थोड़ी और लंबी अवधि की, जैसे कि जून जुलाई अगस्त तक की, तो जो जीरा है वो पच्चीस हज़ार तक के भी जो लेवल्स हैं वो दिखा सकता है। तो काफ़ी शानदार बढ़त आने वाले दिनों में मसालों में देखने को मिल सकती है। कुल मिलाकर जो रुझान रहेगा मसालों में वो तेज़ी का ही रहेगा।
बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी का अप्रैल वायदा देख रहे हैं कि 10,110 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हल्दी में कुछ देख रहे हैं कि कुछ ज़्यादा खास तेजी बंदी बनती नज़र नहीं आ रही है। कभी हल्की जो बीच में भी जो बारिश से जो फसलें ख़राब हुई थी, जो क्रॉप डैमेज हुआ था, उसकी वजह से थोड़ा सपोर्ट ज़रूर मिलता नज़र आया था। और घरेलू स्तर पर भी जो कोविड के जो केसेस आए थे उसकी वजह से भी जो थोड़ी बहुत डिमांड है वो थोड़ी पिकअप हुई थी। लेकिन फिर से देख रहे हैं कि बाज़ार एकदम से सुस्त होता नज़र आ रहा है। हल्दी का कोई ज़्यादा खास तेज़ी मंदी बनती नज़र नहीं आ रही है। जब पूरी तरह से क्रॉप बाज़ार में आ जाएगी तब देखेंगे कि फिर वो जो जो क्रॉप होगी वो बाज़ार की कीमतें तय करेगी कि आगे हल्दी में कैसा क्या रुझान रहेगा, कितनी मंदी तेजी रहेगी। आपको बता दें कि साल 2021 में साल 2020 के मुकाबले हल्दी की जो खपत है वो थोड़ी घटती नज़र आई है। इसका दूसरा एक मुख्य कारण ये भी रहा है कि पहले वैक्सीनेशन नहीं था साल 2020 में, और हल्दी एंटी, इसको कह सकते हैं कि एक इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर खाई जाती है, इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में खाई जाती है। एंटीबैक्टीरियल इनमें प्रॉपर्टीज़ होती हैं हल्दी के अंदर, और जो शरीर को ताकत भी देती है, शरीर को बीमार होने से बचाती है, जिसकी वजह से हल्दी की जो खपत है साल 2020 में ज़्यादा बढ़ गई थी जब कोरोना की वैक्सीन नहीं आती। लेकिन 2021 में हमने देखा कि वैक्सीनेशन जो रोल आउट हुआ, जिस पैमाने पर हुआ, भारत ने बड़ा रिकॉर्ड भी बनाया, उसकी वजह से भी लोगों में जो डर था वो थोड़ा निकला है और बिजनेस अपने रनिंग ऑर्डर्स पर लौटे हैं, जिसकी वजह से हल्दी की जो खपत है वो थोड़ी कम होती नज़र आई है साल 2021 में साल 2020 के मुकाबले। ओवरऑल अभी देखा जाए तो हल्दी में एज सच कोई ज़्यादा खास तेज़ी मंदी बनती नज़र नहीं आ रही है। यहीं से बात करें अगर आप ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि ग्वार गम का फरवरी वायदा ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरपन पर है, दो फीसदी की गिरावट है। ग्वार सीड का फरवरी वायदा इकसठ सौ छियासी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, डेढ़ फीसदी की गिरावट के साथ। देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड अब गिरावट के साथ ट्रेड करते नजर आ रहे हैं, ऊपरी स्तर से मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। जानकारों के अनुसार ग्वार गम और ग्वार सीड में आने वाले दिनों में ऐसा ही रुझान रहने वाला है। ग्वार गम साढ़े ग्यारह हज़ार से लेकर बारह हज़ार, बारह हज़ार एक सौ, बारह हज़ार दो सौ इसी दायरे में रहेगा और जो ग्वार सीड है, ग्वार सीड भी ऐसी एक रेंज बाउंड में ट्रेड करता नजर आएगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर ऊपरी लेवल मिलते हैं तो जानकारों के अनुसार ग्वार गम और ग्वार सीड में बिकवाली करके चलना सही रहेगा। हालाँकि टेक्निकल तेजी भी ज़रूर बनेगी, फंडामेंटली तेजी तो इतनी नहीं है, उसकी हम जानकारी आपको Market Times TV के माध्यम से पहले ही दे चुके हैं कि क्यों नहीं है ग्वार गम और ग्वार सीड में ज़्यादा तेजी, और उसकी वीडियो भी हमने बना के डाली हुई है अपने चैनल पर, आप वो भी जाके देख सकते हैं। और दूसरा, टेक्निकली तेजी मंदी ज़्यादा देखने को मिलती रहेगी ग्वार गम में, ऐसी उठापटक वाला माहौल आगे भी बना रहेगा। बात करें यहाँ से अगर आप soyabean की, तो soyabean का फरवरी वायदा देख रहे हैं छियासठ सौ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और छियासठ सौ चौदह का हाई लगा चुका है। पौने तीन फीसदी की तेजी आज देख रहे हैं soyabean में बनती नजर आ रही है। अभी थोड़ी देर पहले जो soyabean का वायदा बाजार था वो सड़सठ सौ पर भी गया था, लेकिन अब देख रहे हैं कि छियासठ सौ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि soyabean काफ़ी महीनों से एक सीमित दायरे में ट्रेड करती नजर आ रही है। 5900 तक भी, उससे पहले हमने देखा था, कुछ महीनों पहले देखा था कि नीचे में सोयाबीन 5500 तक भी गई थी, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जो कीमतें हैं रिकवर हुई, फिर 6000 के ऊपर सस्टेन हो गई, 6000 नीचे में और ऊपर में चौंसठ सौ पचास, पैंसठ सौ मैक्सिमम, नीचे में 6000 से लेकर ऊपर में पैंसठ सौ का एक सीमित दायरा सोयाबीन में महीनों से देखने को मिल रहा है। देखने वाली बात यह है, चौंकाने वाली बात यह है कि जब जब भारत में sarson की नई आवकें आने वाली होती है तब तक सोयाबीन का वायदा जो है और जो हाजिर बाजार है वो लुढ़कता नजर आता है, टूटता नजर आता है। लेकिन इस बार ऐसा देखने को नहीं मिला है। कीमतें भले ही सीमित दायरे में हो गई हों, लेकिन नीचे नहीं गिरी हैं। उसका एक मुख्य कारण यह है कि विदेशों में सोयाबीन की जो कीमतें हैं उनमें काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिली है। आपको बता दें कि साउथ अमेरिका में, जैसे कि ब्राज़ील हुआ, अर्जेंटीना हुआ, यहाँ पर सोयाबीन में सोयाबीन की जो फसल उत्पादन का जो अनुमान लगाया था एजेंसियों द्वारा और वहाँ की सरकार द्वारा, उसके उत्पादन अनुमान में कटौती की गई है। उसका मुख्य कारण ये रहा है कि जैसे वहाँ पर जो सूखे के हालात हैं, सूखे के हालातों की वजह से वहाँ पर जो सोयाबीन की जो फसलें हैं वो गर्मी में झुलस गई हैं, जिसकी वजह से सोयाबीन का जो उत्पादन है वहाँ पर कम ही रहने की आशंका बताई जा रही है। <laughs> वहाँ ब्राज़ील और अर्जेंटीना के अंदर वहाँ पे कोई ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन इस बार देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि ब्राज़ील का जो एक्सपोर्ट है कम उत्पादन रहने के बावजूद भी बढ़ा है, चीन ने आयात किया है और अर्जेंटीना और ब्राज़ील सोयाबीन के पूरी दुनिया भर में सोयाबीन में काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी रखते हैं। वो इसी बात से पता लगाया जा सकता है कि साल 2020 में ब्राज़ील और अर्जेंटीना की जो सोयाबीन की जो हिस्सेदारी थी वो लगभग पूरी दुनिया में सोयाबीन में आधी बैठी थी। यानी कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना की पूरे दुनिया में सोयाबीन की जो प्रोडक्शन है वो एक तरफ और बाकी दुनिया का एक तरफ बराबर बैठा था। तो इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन घटता या बढ़ता है तो उसका असर ग्लोबली पूरे वैश्विक स्तर पर सोयाबीन में घट बढ़ के रूप में कितना बढ़ता है। अभी बात करेंगे यहाँ से अगर भारत की, तो भारत में मंडियों में सोयाबीन की आवकें बिल्कुल ना के बराबर देखने को मिल रही हैं। सोयाबीन की जो कीमतें हैं वो सीमित दायरे में हैं। दरअसल अभी चुनाव है, चुनाव के चलते सरकार नहीं चाहती कि चुनाव महंगाई का हवाला देकर जो जनता से वोट कम किए जाएं, जिसकी वजह से हमने देखा भी था कि जो बड़ी-बड़ी खाद्य तेलों की जो कंपनी है उन्होंने भी खाद्य तेलों के दाम घटा दिए थे। पहली बार ऐसा हुआ है कि जो MSP की जगह एमआरपी घटी है।
वो चुनाव की वजह से ही घटी है। जैसे ही चुनाव खत्म होंगे तो ऐसी ऐसी बड़ी उम्मीदें अभी भी जानकारों द्वारा लगाई जा रही हैं कि चुनाव खत्म होते ही खाद्य तेलों की जो कीमतें हैं वो अचानक से बढ़ेंगी, बहुत ही ज़्यादा तेजी आएगी, ऐसा अभी जानकारों का मानना है। सोयाबीन की जो कीमतें सीमित दायरे में देखने को मिल रही हैं, चुनाव के बाद वो भी बढ़ जाएंगी, क्योंकि जो यूएस सोयाबीन फ्यूचर है, यानी कि जो अमेरिकी सोयाबीन वादा है, वहां पर सोयाबीन 1570 डॉलर पर देखने को मिल चुकी है। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन हमने देखा था कि जो सोयाबीन, जो यूएस सोयाबीन था, फ्यूचर वायदा था, वो 1536, 1537 डॉलर पर मैक्सिमम ट्रेड करता नजर आया था। वहीं अब देख रहे हैं कि दो से तीन दिन के अंदर ही जो यूएस सोयाबीन फ्यूचर्स है उसमें 34 से 35 डॉलर की बढ़त देखने को मिली है और आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सोमवार के दिन यूएस सोयाबीन फ्यूचर 1570, 1571 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, सवा एक फीसदी की बढ़त देखने को मिल रही है। तो इसी बात से अंदे, अंदा, अंदाजा लगाया जा सकता है कि आगे जाके सोयाबीन में कैसा रुझान रहेगा। सोयाबीन में आने वाले दिनों में तेजी ही देखने को मिल सकती है। हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक सोयाबीन आने वाले दिनों में 6900 तक का जो लेवल है वो दिखा सकती है वायदा बाजार के अंदर, जिसका असर हाजिर पर भी जरूर पड़ता हुआ नजर आ सकता है। दूसरा, अगर 6900 के ऊपर कीमतें सस्टेन हो जाती हैं सोयाबीन की, तो 7300 से लेकर 7400 तक के भी जो स्तर हैं सोयाबीन में वो देखे जा सकते हैं। और अगर ब्राजील और अर्जेंटीना में उत्पादन में और कटौती की जाती है वहां की एजेंसियों द्वारा, तो उसका असर भारत में भी कीमतों पर जरूर देखने को मिलेगा। और कच्चा तेल की बात करें तो कच्चा तेल वैसे भी महंगा हो रहा है। कच्चे तेल का जो सपोर्ट है वो पाम तेल को मिलता है, पाम तेल का रिफाइंड को और रिफाइंड का सोयाबीन को। तो ये जो सप्लाई जो चेन है ये चलती रहेगी, अभी भी चल रही है। बस बात यह है कि चुनाव चल रहे हैं भारत में, जिसकी वजह से कच्चा तेल महंगा होने के बावजूद पेट्रोल डीजल की जो कीमतें हैं वो नहीं बढ़ाई जा रही हैं। जिस दिन चुनाव खत्म होंगे उसी रात से अगले ही दिन पेट्रोल डीजल की जो कीमतें हैं वो बढ़ जाएंगी। आपको बता दें कि इंटरनेशनल मार्केट में जो कच्चा तेल है वो लगभग चौरानवे डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच चुका है। और सरकार दिवाली से, दिवाली के आसपास की बात है जब सरकार ने आखिरी बार पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ाई थी। सरकार ने भी कहा था कि आगे जैसे चुनाव हैं तो उसकी मद्देनज़र भी पेट्रोल डीजल की जो कीमतें थी वो बढ़ानी बंद कर गई थी, लेकिन वो बंद भी तब हुई थी जब सरकार ने पहले काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी थी। सौ सौ रुपये के आसपास तो पेट्रोल अभी भी देखने को मिल रहा है। और अगर इंटरनेशनल मार्केट के अंदर कच्चे तेल की जो कीमतें हैं वो लगातार बढ़ती रहती हैं तो उसका असर बाकी कमोडिटीज़ पर भी पड़ेगा। सबसे पहले तो कच्चा तेल अगर जानकार द्वारा अभी ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि कच्चा तेल 100 डॉलर के पार जा सकता है, 100 डॉलर हो सकता है। वर्तमान में चौरानवे डॉलर प्रति बैरल है। अगर 100 डॉलर होता है तो उसका असर भारत में पेट्रोल डीजल की कीमतों पर ज़रूर पड़ेगा। पेट्रोल और डीजल बहुत महंगा हो जाएगा और उसका असर सारी की सारी कम्युनिटीज़ पर पड़ेगा और आम जन की जेब पर पड़ेगा। तो सारी कम्युनिटीज़ में सोयाबीन भी शामिल है, तो उसका असर भी सोयाबीन की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आएगा। और विदेशों से भी जो तेज़ी का जो असर है वो भी घरेलू सोयाबीन की कीमतों पर देखने को मिलता रहेगा। भारत में भले ही सोयाबीन का जो उत्पादन अनुमान है सोपा द्वारा पहले 119 लाख टन दिया गया था, फिर सोपा ने खुद ही घटाकर उसको 112 लाख टन के आसपास कर दिया, 7 लाख टन घटा दिया। हालांकि उत्पादन बढ़ाया हुआ बताया जा रहा था, लेकिन अब ये खैर वक्त ही बताएगा कि आने वाले दिनों में सोयाबीन का उत्पादन कैसा रह सकता है, पूरे आंकड़े क्या कहते हैं। लेकिन जो सप्लाई है आयात करने से तो अच्छा ही है कि पहले जो अपने घरेलू किसान हैं उन्हीं को MSP दी जाए, उन्हीं को अच्छी कीमत मिल जाए, जिससे कि उनका मनोबल भी बढ़ा रहे और वो आगे इस अच्छी तिलहन फसल की खेती भी करते रहें। तो किसानों को MSP भी ज़रूरी है दिलवाना, और विदेशों में तेज़ी रही तो उसका सपोर्ट सोयाबीन को तो मिलेगा ही मिलेगा। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और उस पर हमारे जानकारों की, हमारे एक्सपर्ट्स की क्या राय थी। फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यही बना रहेगा Market Times TV पर।
जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।